नमस्कार मैं हूँ अमीश दिव नमस्कार मैं हूँ सुधीर चौधरी और इस समय हम प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी के राख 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 की रिमा की राख नमस्कार दोस्तो पंजाब टूडे टीवी पर आपका स्वागत है जहां आपको गोदी मीडिया का सच दिखाया जाता है आज इस वीडियो में हम देखेंगे दिल्ली के सीएम अरविन केजरीवाल के कुछ सैविज लम है पहले क्लिप से शुरू करते हैं ये क्लिप 2014 से पहले का है और इस क्लिप में अरविन केजरीवाल ने जो जो बाते कहीं नरेंदर मोदी के बारे में वो 2014 के बाद सभी सच होती हुई नजर आई आप भी ये देखकर हैरान हो जाएंगे एक एक केजरिवाल की कही बात कैसे सच साबित हुई अगर मोदी जी प्रधान मंतरी बन गए सारे लोगों की आपका भी सर घर का खर्चा चलना मुश्किल हो जाएगा मैं मुझे पता है इभी वाले आपको अच्छी तन खा देते हैं पर आपका भी घर का खर्चा चलना मुश्किल हो जाएगा और मोदी जी प्रधान मंतरी बन गए आपकी गैस महेंगी हो जाएगी आपके खाने पीने की चीज़े महेंगे हो जाएगी बिजली महेंगे हो जाए चीटें हाटी ने रहे चीटें दस साल हो गए फिर भी नहीं अट रहे तो कुछ लोगों ने मिलके कॉंस्पिरेसी की कि इनको विकास पुरुष प्रोजेक्ट किया जाए यह दिखाया जाए कि इन्होंने गुजरात में बहुत विकास किया चलो गुजरात में दंगे हो गाने का एक बहुत बड़ा शडिंत्र रचा गया था मैंने का भई नरेंद्र मोदी जी अगर चुनके आ जाते हैं इस देश के लिए बहुत बड़ा खतरा है क्योंकि जैसे डॉक्टर मनमोहन सिंग और गांधी परिवार अंबानी जी की जेब में है नरेंद्र मोदी जी उससे भी जादा अंबानी जी की जेब में है यह उनको क्लियर करने जा रहा हूँ सारे सबूतों के साथ वारा नसी की जनता के सामने रखने जा रहा हूँ वारा नसी के बुनकरों को सोचना पड़ेगा कि हमारा काम बचेगा कि नी बचेगा बनारसी साडी बनाने वालों को सोचना पड़ेगा कि ये हमारा सारा धंदा उठा के अंबानी और डानी को तो नहीं देंगे वारा नसी के किसानों को सोचना पड़ेगा कि हमारी भी जमीने चीन-चीन के अंबानी और रडानी को तो नहीं दे दी जाएंगी कभी ये मैं उनको बताने के लिए जा रहूँ अंबानी परिवार के दामाद को उन्होंने अपना गैस मंत्री बना दिया तो अगर मोदी जी देश के प्रधान मंत्री बन जाते हैं तो उनकी कैबिनेट में कौन को नोगा देखिए ये डियूरप्पा तो होंगे टेली कॉम मिनिस्टर श्री रामलू होंगे माइनिंग मिनिस्टर सौरप पटेल जो की इनकी दामाद हैं वो हो जाएंगे ओल एंड गैस मिनिस्टर और अमित्षा हो जाएंगे होम मिनिस्टर अमित्षा वही है जिन्होंने उस औरत का पीछा अपनी आईवी से पीछा करवाया था तो पता नहीं किस के सा औरत का पीछ सर ये cabinet है ये alternative दे रहे हैं इस देश को मैं ये सहमत हूँ कुछ ना कुछ हुआ है सर गुजरात के चुनाव के पहले अभी जो assembly election हुआ था मीडिया ये दिखा रहा था कि उनके जैसा गंदा अदमी इस दुनिया में नहीं है और गुजरात के चुनाव के बाद कुछ ना कुछ हुआ उसके बाद ये दिखाने लगे कि इनके जैसा विकास करने वाला दुनिया में कोई नहीं है वो turning point क्या था आप खुद stories उठा लीजे मैं एक research करके आपको भेज दूँगा कि कितनी negative stories गुजरात चुनाव के आपके smile भी बता रही है एक TV चैनल के reporter ने कानपूर की ट्रेन में गुसा और उस ट्रेन में गुसके एक आदमी से पूचा वे किसको वोड़ दोगे कहता जी नरेंद्र मोदी को कहता जी मैं किसान हूँ और मैं नरेंद्र मोदी जी किसानों के मसीहा है तब मुझे लगा यार इस आदमी के साथ तो मीडिया ने बड़ा अन्याए किया उस वो आदमी कभी गुजरात ही अगर 800 किसानों ने गुजरात में आत्मत्या कर ली किसानों की सबसीडी बंदर दी किसानों को अपनी फसलों के दाम नहीं मिल रहे किसानों की जमीने छीन छीन के अगर अडानी और हमबानी को दे दी और वो बुखमरी के गगार पर आ गए ऐसा आदमी सर्किसानों का मसीहा कैसे हो सकता है मैं आपको बताता है छोटी से चेज़े कि अभी ऐसा होता है मोदी जी अगर कोई गल्ती कर दें मोदी जी कि speech छपती है फ्रंट पेज पे जो कुछ वह बोलते हैं टीसा चपती है कोई कई आपने नहीं का नहीं हमने छापी थी अगर कोई और नेता हो उसका केरियर बरबाद कर दो कि तीसरे दिन तक कहना चालों नेशन वांट्स टूनों कि इसको रिस्तीफा देना चाहिए कि नहीं देना चाहिए आप मैं आपके बात समाज है आज चलिए बोलिए कोई और चाहिए पूरनेता होता उसका पूरा करियर बरबाद कर दिया गया होता ऐसा है मोती होती है जैसे इसका तीसरे दिन तक है विल-सुमनाद भारती रिजाइन टोड़े एक साल से इस देश के अंदर एक जिसमें मोधी जी को विकास पूरुश, यह नहीं दिखाया जारा कि किसानों ने आत्मत्या कर ली, उनोंने किसानों की जमीने चीन ली, छीन-चीन के उनान बाननी यो ड़ाननी को एक एक रुपए मीटर पर दे दी, यह कौई नहीं दिखाया जारा। अगले क्लिप में अर्विन केज जिवाल हमारे गुल्लू का चैनल न्यूज 18 की कैसे क्लास लगाते हैं वह देखने योग्य है क्योंकि हम सब को पता है कि गोधी मीडिया का मालिक असल में कौन है जो इन सब को तंखवा देता है मालो ये कहा जाए कि उन्होंने इतने करोड रुपे ले लिये तो आप तो यही कहोगे न जी सबूत दो मैं भी यही कह रहा हूँ सबूत दो तो एलिगेशन के उपर आप अपनी पूरी जर्नलिजम बेस कर रहे हो जर्नलिजम का मतलब होता है सच दिखाते हैं सच दिखाओ य और गोधी मीडिया को साबून लगा लगा कर धोते हैं मौधी मौधी करने से पेट नहीं बरता पागल औरे दोड़े लो पागल औरे दोड़े लो अर्विंजी बड़ा सवाल यह है कि आप कांग्रेस को लेकर बड़े सौफ्ट हैं चुनाओं में आपको नहीं लगता कि राहूल गांदी के रोड़ शोस के बाद सूनिया गांदी जी की रैली के बाद कंग्रेस का टेंपो भी बड़ा है और कहीं उससे आपको नुफसाना हो जाए क्योंकि आपका और उनका वोड़ बैंक सेम है बिल्कु जीरो सीट आ रही है जर उनकी लिखवा लो मिर से लगे लिखके देता हूं लिखके दीजे लिखके दीजे आपको बिल्कु लिखके दीजे और मैं दस तारीकों आप से बात करूंगा कॉंग्रिस की जीरो सीट और ही है तस तारीकों में बात करूंगा विल्कुल बात करूंगा नहीं मैं चाहूंगा कि ये सच हो जीरो सीट है उनकी आर ही है जीरो सीट को मजीदिया साफ हम आपने पर्चओं से जर्ने वाले नहीं है तो कि अजये लता गस तार अगर मजीदिया में हिम्मत आपता है ओ इस कि यह पी नडड़ा जो भारती जनता पाटी के नहीं ने अध्यक्ष बने उन्होंने का है दिल्ली में 30,000 बैड हॉस्पिटल में देंगे इसका बादा किया था आपने वो कह रहे हैं पांस साल में 200 बैड कम हो गए नहीं यह गलत बोल रहे हैं वो एक्चली यह लोग क्या है क कुछ भी बोल देता है इनके डेटा पर आप दिश्रास मत कीजेगा अ कि सर मैं यह पूछना जा रहा था कि हम टैक्सपेयर हैं और हम टैक्सपेयर का जो पैसा है वो जिस तरीके से आप इस्कीम निकाल निकाल के आप दे रहे हैं प्री वाला जो सिस्टम है तो यह सब को न है मिज़ा सरकार गेई है उनका मुल्स स्वाल एक कि टैक्स मत देते हां फायदा आप किसी और को देते हैं तो टैक्सपेयर के लिए क्या था नहीं एक तो यह भी गलत धारना है कि कोई टैक्स नहीं देता है इस देश के अंदर गरीब से गरीब आत्मी भी टैक्स देता है GST सारे डिखेंग जैसे आपने 200 यूनिट फ्री का अपने सिस्टम बनाया है तो 200 कोई अगर किसकी 500 यूनिट यूज होती है तो उसको बिल में दिखना चाहिए कि 200 यूनिट आपका खतम हो गया और 300 के आपको पैसे देने पहली चीज़ 200 यूनिट सबके लिए फ्री है सबकी फ्री है चाहे हमीर और गरीब हो सबकी फ्री है उसकène व्रॉफाण उसके उनसे देशकंडर जो अरथवस्था का बुरा हाल है इनकी हिमत नहीं अरथवस्था के उपर बात करने की चैननल बंद करा देंगे अम घर में गुष के मारेंगे इसलिए सार्वा दिन सुबह से शाम तथ केवल और केवल हिंदु और मुसल्मान हिंदु मुसल्मान ऐंड़ मुझो पूलने जी जी है तोज चोविस गंटे हिंदु मुसल्मान करते हैं